So hello friend, welcome exam Guruji. आज हम आपके लिए Top 20 क्वेश्चन का पार्ट नंबर 14 लेके आए हैं। सो, जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। तो देखिए हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, which of the following range of pigment volume concentration number is recommended for paint for prime coat on metal. Metal के ऊपर आपको प्राइम कोट करना है तो पेंट के लिए एक पीबीसीएन नंबर होता है, उसकी रेंज क्या होती है, यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो यार वीडियो के नीचे कमेंट भी किया करो कि भाई आपने, आपने आउट ऑफ 20 में कितना स्कोर किया। इस वीडियो में हम 23 क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं, लेकिन आपको फिर भी 20 में स्कोर बताना है कि भाई कितना स्कोर किया है। 3 क्वेश्चन एज ए आपको, अम, दे रहा हूँ मैं कि भाई आपका थोड़ा बहुत गलत हो जाए तो कोई बात नहीं, 20 में ही आपको बताना है कि 20 में से कितना किया आपने। तो पीवीसी जो नंबर होता है पेंट के लिए प्राइम कोट जब आप मेटल के ऊपर करते हैं तो 25 से 40 उसकी रेंज होती है। 25 से 40 ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। वैसे पेंट के लिए जो पीवीसी नंबर होता है बहुत सारी कंडीशन के लिए होता है, जैसे कि फ्लैट कंडीशन होती है, फ्लैट कंडीशन में भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो फ्लैट कंडीशन के लिए मैं आपको बता दूँ कि पीवीसी नंबर कितना होता है, 50 से 75 होता है, ये बहुत ही ज़्यादा होता है। उसके बाद एक सेमी ग्लोसी होता है, सॉरी ग्लोसी नहीं ग्लोस या ग्लोसी भी कई बार बोलते हैं, तो इसके लिए 35 से 45 होता है। उसके बाद जो ग्लोस होता है उसके लिए जो होता है 25 से 35 होता है। तो ये कंडीशन होती है पीवीसी नंबर की, तो इसको भी आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए। अब देखिए ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, लेकिन इसके थोड़े बहुत जो रिलेटेड पॉइंट होते हैं वो भी आपको पता होने चाहिए कि बेस्ट सीजन जो होता है, जो पेड़ होते हैं उसको काटने का, ताकि आप प्रोडक्शन के लिए उसको यूज़ कर सके। हिली एरिया की बात हो रही है यहाँ पे, प्लेन एरिया जो नहीं उसकी बात नहीं हो रही है, पहाड़ जो होते हैं वहाँ पर बात हो रही है। तो जब देखिए जब, जब भी पेड़ आप काटते हैं तो उसका भी काटने का कुछ ना कुछ प्रोसेस होता है। उस प्रोसेस का नाम होता है जैसे कि वो अपनी जो पूर्ण एज होती है, यानी कि वो वृद्धि कर चुका हो, पूर्ण एज उसने जो है एज तक पहुँच चुका हो मैक्सिमम, यानी कि उसकी जो एज होनी चाहिए 50 और 100 साल जो होते हैं, 100 ईयर, वहाँ तक उसकी एज हो तब जाकर आप उसको काट सकते हैं, क्योंकि वो ड्यूरेबल भी होगा, आपको हार्ड भी देखने को मिलेगा। उसमें सारी क्वालिटी जो होती है 50 और 100 साल के बीच का जो पेड़ होता है उसमें ही होती है। अब यहाँ पे कंडीशन रखी हुई है कि भाई हिली एरिया होता है एंड एक प्लेन एरिया भी होता है, उन दोनों के लिए कौन से सीजन में आपको पेड़ काटने चाहिए। मेन पहला फैक्टर तो आपको ये याद रखना है कि भाई 50 और 100 साल के बीच में उसकी एज है या फिर नहीं है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है।
तो हिली एरिया की अगर हम बात करें तो हिली एरिया के लिए गर्मियों में पेड़ काटने चाहिए, सर्दियों में जो होते हैं उसको आपको काटना चाहिए प्लेन एरिया जो होते हैं उसमें, ये सर्दी विंटर में आपको प्लेन एरिया में काटने चाहिए। तो ये ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब चलिए मैं आपको यहाँ पे होमवर्क के लिए क्वेश्चन देता हूँ। इम्पो-, ईजी लेवल का क्वेश्चन है, कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं अपने चैनल पर, तो कमेंट कोई नहीं करता है। अब देखते हैं कि ईजी लेवल का क्वेश्चन है कि कमेंट करते हैं कि नहीं करते हैं। तो कमेंट क्या इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। क्वेश्चन देखते हैं, मैं पढ़ लेता हूँ, आपको आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। Which of the following Indian standards refer to determine zone of fine aggregate. Zone of fine aggregate, zone से हमारा ये मीनिंग है कि भाई कौन से आइस कोड में आता है वो। सिंपल आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, which position of natural bed of stone relative to direction of pressure ensure maximum strength. कौन सी डायरेक्शन होती है जो कि इंश्योर करती है कि भाई हमारा जो स्टोन का बेड होगा वो आपको मैक्सिमम स्ट्रेंथ देगा। कौन सा आपको मैक्सिमम स्ट्रेंथ देता है? तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ की अगर हम बात करेंगे perpendicular to the natural bed, option A हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, चाहे SSC Je का एग्जाम हो, चाहे, अ, R S M S, अ, जे ई का एग्जाम हो, या फिर, अ, यूपीपीएससी का एग्जाम हो, कई स्ट-, स्टेट में ये क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए, which of the following manufacturing brick is carried out in pug mill. Manufacturing brick is carried out in pug mill. Pug mill के लिए कौन सी प्रोसेस जो होती है मैन्युफैक्चरिंग की वो यूज होती है? डीजिंग, क्लीनिंग, वेदरिंग, टेम्परिंग। तो जब भी आपको यहाँ पे पुग मिल का नाम देखने को मिलता है तो पुग मिल जो होता है यहाँ पर तीन चार, अ, आपको, उम, आंसर आने चाहिए कि पुग मिल जो होती है किससे रिलेट करती है। पुग मिल में क्या करते हैं कि जो हमारे पास जो ब्रिक बनाने की मिट्टी वगैरह होती है उसको आपको क्या करना होता है, गूंथना होता है, नीदिंग करनी होती है या फिर पुगिंग करनी होती है या फिर टेम्परिंग करनी होती है। ये सारे वर्ड जो हैं पुग मिल से रिलेट करते हैं। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये, नीदिंग, पुगिंग, टेम्परिंग। तो देखिए तीन वर्ड जो हैं एक ही से रिलेट करते हैं पुग मिल से। अब अगला क्वेश्चन देखिए, moderately hydraulic lime is best suited for. Moderately hydraulic lime, जो हिंदी वाले हैं वो हिंदी वाले हैं, सभी को पता है कि भाई हम हिंदी में भी क्वेश्चन को प्रोवाइड कर रहे हैं।
तो यहाँ पे थोड़ा बहुत क्वेश्चन मिसिंग है, लेकिन कोई बात नहीं, आपको ऐसे ही याद करना है कि भाई जो हाइड्रोलिक मॉडरेट हाइड्रोलिक लाइम होता है वो उपयोग होता है किसमें होता है, यहाँ पे ये पूछा गया है। तो वो होता है मैसनरी मोटार जो होता है उसमें ये यूज होता है, मॉडरेटली हाइड्रोलिक लाइम जो होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इसमें हम मिट्टी की बात करें कि भाई इसमें मिट्टी कितनी होती है, तो 5 से 30% इसमें मिट्टी आपको देखने को मिलती है, क्ले जो होती है इसमें ये देखने को मिलती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको भी आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए। अगला हम क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following grades of concrete is recommended by BIS, Bureau of Indian Standard जो है फॉर मॉडरेट, मॉडरेट कंडीशन जो होती है उसके लिए कौन सा ग्रेड जो है रेकमेंड किया गया है। चलिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि भाई आरसीसी के लिए पूछा गया है तो आपको कौन सा ग्रेड जो है वो रेकमेंड करना है। पीसीसी के लिए नहीं, आरसीसी के लिए रेकमेंड किया गया है कि भाई आरसीसी के लिए आपको कौन सा ग्रेड जो है रेकमेंड करेगा मॉडरेट कंडीशन जो है उसके लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे मैं आपको आरसीसी के लिए सारी ही कंडीशनें बता देता हूँ कि भाई आरसीसी के लिए माइल्ड कंडीशन के लिए आप कौन सा यूज़ कर सकते हैं। तो माइल्ड कंडीशन के लिए आप एम ट्वेंटी का यूज़ करेंगे माइल्ड के लिए। मॉडरेट की अगर आप बात करेंगे तो मॉडरेट के लिए हमारा आंसर डी हो जाएगा, ये मॉडरेट के लिए हो गया। उसके बाद एक सीवियर कंडीशन होती है, उसके लिए कौन सा होता है, एम थर्टी होता है। वेरी सीवियर जो होती है उसके लिए एम थर्टी फाइव होता है। एक्सट्रीम कंडीशन जो होती है उसके लिए एम फोर्टी होता है। ट्वेंटी से शुरू हो रहा है, फोर्टी पर ख़त्म हो जाता है। ट्वेंटी से शुरू होगा, फोर्टी पर ख़त्म हो जाएगा आरसीसी के केसेस में। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का कुछ एडवांटेज भी है, कुछ डिसएडवांटेज भी है, लाभ एंड हानि भी है। तो आप क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़ लेते हैं। हम क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following shape of aggregate required minimum water to achieve, achieve a desire workability. बोल रहा है कि भाई कौन सा ऐसा एग्रीगेट की शेप है जिसमें पानी जो है बहुत कम लगता है एंड आपको ये, अ, भाई आपको हंड्रेड परसेंट वर्केबिलिटी चाहिए तो हंड्रेड परसेंट वर्केबिलिटी आपको देगा। तो कौन सा शेप का एग्रीगेट होता है। तो यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इस क्वेश्चन इजी लेवल का क्वेश्चन है वो राउंडेड का होता है, राउंडेड का होता है। एंगुलर जो होता है इसमें आपको क्या मिलती है, बहुत ही कम लेस वर्केबिलिटी देखने को मिलती है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम इस क्वेश्चन का आंसर तो बी है, तो इसके थोड़े बहुत आपको जो हानि होती है ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें जो हानि होती है, अगर हम राउंडेड शेप के एग्रीगेट जो होते हैं इसमें वॉइड रेशो की बात करें तो वॉइड रेशो जो होता है बत्तीस से लेकर तैंतीस परसेंट इसमें वॉइड रेशो आपको देखने को मिलता है। एंड इसमें जो इंटरलॉकिंग होती है वो बहुत ही कम होती है। इंटरलॉकिंग जो होती है वो होगी तब जाकर आपको क्या मिलेगी, अच्छी स्ट्रेंथ देखने को मिलेगी। तो देखिए कितने सारे इसके क्या हैं, डिसएडवांटेज हैं, हानि है राउंडेड के। तो जो हमारे पास एंगुलर एग्रीगेट शेप का जो, अ, एग्रीगेट होता है उसमें आपको इसका उल्टा कर लीजिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, which of the following test detect presence of unconfined lime in cement. Unconfined lime in cement, presence of, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लाइम का प्रेजेंस के लिए आपको पता है कि भाई आप साउंडनेस टेस्ट करते हैं, तो साउंडनेस टेस्ट में आप ली चटलियर जो अपरेटस होता है, चटलियर अपरेटस जो होता है उसे आप फ्री लाइम के बारे में सीमेंट में पता कर सकते हैं। अगर आपको फ्री लाइम एंड मैग्नीशिया का पता करना तो ऑटोक्लेव का टेस्ट आप कर सकते हैं। यहाँ पर भी कंडीशन है, अगर आपका मैग्नीशिया 3% से ज़्यादा है तब आप ऑटो, अ, जो क्लेव टेस्ट होता है वो कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, stack in PERT network refer to. Stack जो होता है, स्टैक एक वर्ड है जो कि पर्ट, पर्ट क्या होती है, प्रोग्राम इवैल्यूएटेड रिव्यू टेक्निक जो होती है ये होता है पर्ट की फुल फॉर्म। तो बोल रहा है कि पर्ट नेटवर्क की एक टेक्निक है, उसमें ये स्टैक जो होता है वो किसको रेफर करता है, उसका क्या मीनिंग है, एक्टिविटी, इवेंट या फिर डम्पी एक्टिविटी या फिर नन ऑफ द अबव। क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन में? तो स्टैक की अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो वो एक एक्टिविटी में ही आएगा, पर्ट में एक एक्टिविटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which of the following category of sand show maximum bulking of at certain percentage of moisture content? Maximum bulking at certain percentage होता है मॉइस्चर का। मैक्सिमम आपको बल्किंग किसमें देखने को मिलती है? जो फाइन सैंड होता है। जितना ज़्यादा फाइन सैंड होगा, छोटा सैंड होगा, उसमें उतनी ज़्यादा आपको मॉइस्चर कंटेंट देखने को मिलेगा एंड उतना ही ज़्यादा आपको बल्किंग भी देखने को मिलती है। तो ये चीज़ आप अपने ध्यान में रखिए। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि a nozzle is generally made of, nozzle जो होती है किसकी बनी हुई होती है? नोजल, नोजल जो बनी हुई होती है मेड ऑफ, तो यहाँ पे सारी शेप ही बताया गया, तो इस ये इट मीन्स कि किस शेप की होती है, क्वेश्चन ये पूछा गया है।
तो यहाँ पर एक दो क्वेश्चन और भी निकलेंगे, वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो नोजल जो होती है वो क्या होती है, एक कन्वर्जेंट शेप की होती है। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर होगा, कन्वर्जेंट शेप की होगी नोजल जो बनी हुई होती है। तो यहाँ पर एक दो पॉइंट और निकल के आते हैं, जैसे कि एक नोजल से जो हमारा पानी निकलता है उसका जो वेलोसिटी होती है उसका फॉर्मूला होता होगा कुछ ना कुछ भाई। वेलोसिटी जो होती है उसका फॉर्मूला क्या होता है। तो यहाँ पे दो कंडीशन आती है। दो कंडीशन ये आती है कि जब भाई लाभ होता हो आपको या फिर जब हानि हो रही हो, तो ये कंडीशन होती है। नोजल से जब भी पानी जो होता है फ्लो करता है तो उसका जो बेकअप वेलोसिटी होती है उसको फाइंड आउट करने का फॉर्मूला। अब देखिए v is equal to under root two G H, ये क-, किसके लिए होता है, जब हानि ना हो, हानि नहीं हो तब उसके लिए फाउंडेशन, यानी कि लाभ हो रहा है तब आप इसको, इस फॉर्मूले को यूज करेंगे। जब आपको हानि हो रही हो तब आप C V is equal to, sorry, V is equal to, V is equal to C V under root two G H, यानी कि यहाँ पर C V into under root two H ये लगाएंगे जब आपको हानि हो रही होगी। लाभ के लिए आप इसको लगाएंगे। वेलोसिटी फाइंड आउट करनी तो वेलोसिटी मैं भूल गया था नीचे वाले फॉर्मूले में, तो वेलोसिटी यही है ऑप्शन इस क्वेश्चन में बी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पे, which of the following is non recording rain gauge. Non recording, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था जब हम एक यूपीएससी सीरीज लेके आए थे आपके सभी के लिए, निचोड़ वाली वीडियो, मैंने कमेंट करने के लिए बोला था, किसी ने कमेंट नहीं किया है। सेकंड पार्ट हम बनाने की सोच रहे हैं, लेकिन आपका कमेंट नहीं आया कि भाई एक दो स्टूडेंट थे वो कमेंट कर रहे थे कि सर मैं ऐसी ही वीडियो ढूंढ रहा था। एक कमेंट तो हमें मिला है, लेकिन एक ऐसा बोला कि सर अगर हिंदी में हो जाता तब अच्छा था। तो हिंदी में बनाएंगे तो भाई टाइम बहुत लगता है। तो देखिए नॉन रिकॉर्डिंग टाइप का जो रेन गेज होता है वो कौन सा होता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये नॉन। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर क्या हो जाएगा, option C Simon rain gauge, option C. बाकी क्या है, रिकॉर्डिंग गेज है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, the magnitude of water hammer depends upon the, magnitude जो होता है वाटर हैमर का वो किस पर डिपेंड करता है। कितनी, देखिए क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, मैग्नीट्यूड जो होता है वाटर हैमर का। तो speed at which valve is closed, जहाँ पर हमारी वैल्यू बल्ब जो होता है, सॉरी वैल्यू नहीं है यहाँ पे, ये गलत है, बल्ब होता है, बल्ब जो बल्ब होता है वो क्लोज हो जाता है उस पर डिपेंड करेगा। एंड इलास्टिक प्रॉपर्टी जो होती है ऑफ द पाइप मटेरियल की, उस पर डिपेंड करेगा। Elastic property the liquid flowing through pipe, इस पर भी डिपेंड करेगा। ऑल ऑप्शन आर करेक्ट, सभी करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर। डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, for any star to be circumpolar star it's, तो ऑप्शन डी हमारा distance from the pole must be less than latitude of the observer. Option D हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अल्टीट्यूडनल डिस्टेंस जो होती है geostationary satellite from the earth is about, तो वो है छत्तीस हजार किलोमीटर, छत्तीस हजार। अगला देखिए, process of turning the telescope about the vertical axis in horizontal plane is called. एक प्रोसेस है जिसमें एक आप टेलीस्कोप को टर्न करते हैं about the vertical axis in horizontal plane, उसको आप स्विंग करना बोलेंगे, स्विंग, स्विंगिंग। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the operation of turning the table so that all the lines on the paper are parallel to corresponding lines on the ground is called orientation, setting, labeling या फिर सेंटरिंग। क्या आप उसको बोलते हैं? अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, साथ में बेल आइकन को दबा लो। तो उस चीज़ को आप बोलते हैं ओरिएंटेशन बोलेंगे। ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए the contour lines, contour lines जो होती है can cross one another on map, एक दूसरे को मैप पर क्रॉस करती है। कंटूर की लाइन जो होती है वो कौन से केसेस में करती है? वर्टिकल क्लिफ में, वैली में, ए रिज में या फिर ओवर हैंगिंग क्लिफ जो होता है इसमें। तो ओवर हैंगिंग क्लिफ में ही करती है। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। सो, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि spare, spare test is use to used for adjustment of. Spare test जो होता है उसको आप यूज करते हैं ताकि वो एडजस्ट कर सके किसको, लाइन ऑफ साइट को, वर्टिकल एक्सिस को, हॉरिजॉन्टल एक्सिस को या फिर एडजस्टमेंट ऑफ अल्टीट्यूड बबल। तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो होता है उसको एडजस्ट कर सके, उसके लिए आप क्या करते हैं, स्पेयर टेस्ट जो होता है उसको आप तब जाकर करते हैं। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि infiltration rate is always, infiltration rate जो होता है वो हमेशा होता है, क्या होता है? तो वो हमेशा होता है या तो बराबर होता है या फिर लेस देन होता है इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी जो होती है उससे, बराबर या फिर कम होगा इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी जो होती है उससे। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, ड्यूटी इज लार्जेस्ट, ड्यूटी सबसे ज़्यादा मैक्सिमम होती है किसमें? फील्ड में होती है या फिर मेन कैनाल में होती है या फिर किसमें होती है या सभी प्लेसेस में होती है? सो सबसे ज़्यादा जो ड्यूटी होती है वो फील्ड पर होती है, खेतों पर सबसे ज़्यादा ड्यूटी होती है। जैसे जैसे आप ऊपर की ओर बढ़ते जाएंगे, ऊपर जाते जाएंगे, उस वजह से आपकी पानी की जो ड्यूटी होती है वो कम भी होती जाएगी। आप ऊपर जाएंगे पानी की ड्यूटी जो है वो कम होती जाएगी। तो सबसे कम जो होती है वो हेड जो होता है कैनाल का, उस पर आपको सबसे कम ड्यूटी देखने को मिलती है, लेकिन मैक्सिमम फील्ड पर ही देखने को मिलती है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर ले और साथ में बेल आइकन को दबा ले। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का, lining of irrigation channel. Lining of irrigation channel वो आप क्यों करते हैं? सिंपल ये पूछा गया कि लाइनिंग ऑफ इरिगेशन चैनल या फिर कैनाल की आप क्यों करते हैं। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में वाटर लॉगिंग के बारे में बताया था, उसके कुछ एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या थे वो वहाँ पे बताया था। तो उसलिए आप वाटर की जो कैनाल होती है उसकी लाइनिंग करते हैं ताकि वाटर लॉगिंग एरिया जो होते हैं वो वाटर लॉगिंग को कम कर सके, decrease the water logging area. Option B हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। लाइनिंग ऑफ इरिगेशन आप इसलिए इसलिए करते हैं ताकि जो वाटर लॉगिंग की समस्या होती है उसको कम किया जा सके। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे 23 क्वेश्चन। आपको कमेंट भी करना है कि आपने आउट ऑफ 20 में कितना स्कोर किया है, वैसे 23 में कितना किया है, कि आपने कितने ठीक किए हैं। तो मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।